motu patlu जादुई बोलने वाला पेड़ और जादुई सोने का बक्सा की कहानी। कई साल पहले की बात है, एक हरियाली भरे जंगल में एक बहुत ही अजीब सा पेड़ खड़ा था। इस पेड़ की शाखाएं बहुत ही अद्वितीय रंगों में चमक रही थीं और इसकी पत्तियां सुनहरी रौंगत में चमक रही थीं। लोग कहते थे कि यह एक जादुई पेड़ है जिसमें आशीर्वाद भरा हुआ है। इस जंगल में रहने वाले दो अच्छे दोस्त थे, मोटू और पतलू। ये दोनों हर दिन मिलकर जंगल के रहस्यमयी स्थानों को खोजते थे। एक दिन जब वे अपनी साहसी यात्रा पर निकले, वे वह जादुई पेड़ की ओर बढ़े। पतलू ने उत्साह से कहा, मोटू भैया, इस पेड़ को देखो, कहीं न कहीं इसमें कुछ खास बात होगी। मोटू ने भी हंसते हुए कहा, हाँ पतलू, यह देखते हैं कि इसमें हकीकत में कुछ है या नहीं। जब वे पेड़ के पास पहुंचे तो एक अच्छी बात से उन्हें बहुत हैरानी हुई। पेड़ ने अच्छी तरह से उनका स्वागत किया और बोला, नमस्ते मोटू और पतलू, मैं एक जादुई पेड़ हूं और मुझ में ताकत है कि मैं तुम्हें एक अजीब सी बात बता सकता हूं। पतलू ने चकित होकर कहा, वाह, यह तो कुछ अच्छा होने वाला है। कौन सी बात है जो हमें बताना चाहते हो? पेड़ ने बताया, मेरे पास एक जादुई सोने के बक्से की चाबी है, जिसको खोलकर तुम उसमें मौजूद जादुई सोने का बक्सा ले सकते हो। पर इसके लिए तुम्हें मेरी एक छोटी सी परीक्षा पास करनी होगी। मोटू और पतलू ने हंसते हुए कहा, ठीक है, हम तैयार हैं। पेड़ ने चाबी को छुपाया हुआ एक जादुई बॉक्स उनके सामने रखा और बोला, तुम्हें इस बॉक्स को खोलना होगा और अंदर मौजूद सोने को पाने के लिए तुम्हें एक सवाल का जवाब देना होगा। मोटू और पतलू ने एक संयमित मनोबल से बॉक्स को खोला और उनके सामने एक चमकीला सोना उजागर हो गया। पेड़ ने कहा, अब तुम्हें यह बताना होगा कि सोने का यह बक्सा कहाँ ले जाना है। तुम्हें मेरी मदद से अद्वितीय यात्रा करनी होगी। मोटू और पतलू ने खुशी खुशी स्वीकार किया और उन्होंने पेड़ की मदद से एक जादुई सोने का बक्सा प्राप्त किया। जब वे वापस गांव की ओर रुख रहे थे, वहीं ने एक और रहस्यमय बॉक्स देखा। पतलू ने हैरानी में कहा, मोटू भैया, यह और एक बॉक्स है, यह क्या हो सकता है?
बॉक्स को खोलते ही वे देखते हैं कि यह एक बड़ा सा जादुई पेड़ है जिसमें एक अद्वितीय पंजा है। वह पंजा छूने वाले को किसी भी चीज को बदलने की शक्ति देता है। मोटू ने मुस्कराते हुए कहा, इस पंजे की मदद से हम गांव वालों को एक सरप्राइज दे सकते हैं। पतलू और मोटू ने देखा कि पंजे की मदद से वे गांव को एक बड़े और भव्य स्वरूप में बदल सकते हैं। वे गांव वालों की एक सभा बुलाई और सभी को बताया कि वे जादुई पेड़ से कुछ अद्वितीय और चमत्कारी चीजें प्राप्त कर चुके हैं। गांव वाले हैरान होते हैं, पर वे मोटू और पतलू की उम्मीद पर यकीन करते हैं। वे सभी मिलकर एक संगीत और नृत्य कार्यक्रम का आयोजन करने का निर्णय लेते हैं। पंजे की मदद से वे सभी को बड़ी सी शानदार स्वरूप में बदल देते हैं और सभी एकजुट होकर मस्ती करते हैं। गांव का माहौल खुशी और उत्साह से भरा हुआ है। इस तरह मोटू, पतलू और जादुई पेड़ ने मिलकर अपने गांव को खुशियों और चमत्कार से भरा बना दिया। यह कहानी हमें यह सिखाती है कि मिलकर किए गए कार्य से हम अद्वितीयता और आनंद को अपने जीवन में ला सकते हैं।
Which story did you like? Tell us in the comment box and like and share. Don't forget to subscribe to our story.